दोस्तों नमस्कार हिमाले आयर्विज चैनल में आपका स्वाकत है दोस्तों आज हम हिर्दय के लिए गुणकारी औशदी के बारे में बात करेंगे ये औशदी है जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है रासना याने की लहसुन लहसुन का परियोग सदियों पहले से भारतिय घरों में चला आ रहा है याने की मसालों के रूप में इसका परियोग हम लोग करते आ रहे हैं तो चलिए आज हम बात करेंगे इसके औस दिया गुणों के बारे में दोस्तो लहसुन सुभाव से वातनाशक याने की वायू को दूर करने वाली एक आशदी है आज मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ हिरदय के लिए किस परकार से अमरित तुल्य काम कर दी है यति आप बविश्य में हिरदय रूख से बचना चाते हैं या जिनकी आर्ट्रीज में याने की रक्त वाहिकों में संकुचन हो गया है या कॉलिस्ट्रोल बढ़ने के कारण अर्थात हिरदय की वाहिकों में चर्वी बढ़ने के कारण उनकी वाहिकाएं संकुचित हो गई हैं जिससे की ब्लड फ्लो कम होने की आशंका है तो इसका प्रियोग आप किस परकार से कर सकते हैं मैं आपको बदाने जा रहा हूँ दोस्तों आपको क्या करना है कि सुबह उठकर चाए इत्यादिपी के या निराहार खाली पेट दो-चार लैसुन के कलियां चवा कर और उसके उपरांत उपर से पानी पी लें यानि की जल का हमें सेवन करना है दो-चार कलियां दातों से पीस लें या चबा लें अच्छी तरह से उसके बार उसके बाद घूट-घूट कर पानी पी लें बस आपको इतना करना है पानी आप गुन-गुना गर्म या सीतल रित्वनसार जैसे आप पोचित लगे आप इस तरह से इसका सेवन कर सकते हैं यहां परियोग आपको हफ्ते में एक-दू दिन या दो-चार बार करते रहना है जब तक कि आपको यहन लगे कि अब चेस्ट में बिल्कुल किरियर या हलकापन हो गया है यानि कि जिन लोगों को वियास अंका है कि उनको कोलिस्टोल सरीज में बढ़ रहा है तो वह लोग इस परियोग को कुछ दिन तक अविश्य उप्योग करें यानिकि जब उन्हें लगने लग जाए कि जस्ट हलकी हो गई है यानिकि जो सीने में भारी पन लग रहा था या हलका सा दर्द बाई तरप लग रहा था विए लोग इसको आवजच चे एक बार इस्तमाल करें और आप देखेंगे कि आपका शरीर आपका जो खून है वहाँ पतला हो गया है जो अत्रिक्त चर्वी है हमारी रक्तवाहिकाओं में वहाँ आटोमेटिकली लेसुन के कारण गल गई है यानि कि चर्वी को यहाँ अनावसक चर्वी को समाप्त कर देता है और हमारी रक्तवाहिकाओं खुल कर उसमें बलड़ फ्लो होने लगता है जिसे की हिर्दय घात होने की संभावना बिल्कुल सुनने हो जाती है तो दोस्तो लेसुन का आपने यहाँ परियोग हिमालय आइरवेज चैनल पर सुना दोस्तो इसके इलावा लेसुन के एक नहीं अनेको अनेक इसमें गुण होते हैं जिनको की हम अगने नेक्ट वीडियो में आपको जुरूर बताएंगे और आज के लिए बस इतना ही हमारे चैनल को लाइक और सबस्क्राइब करते रहें धन्यवाद नमस्कार